हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं नवीन मिश्रा। मैं इस चैनल पर इग्नू के B C M C A students के लिए वीडियोस बनाता हूं, जिसमें मैं मेनली क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करता हूं या कोई कोर्स को कोर्स की वीडियोस बनाता हूं। इस वीडियो में मैं दिसंबर 2022 का जावा का क्वेश्चन पेपर है, सब्जेक्ट कोड है MCS 024, उसका सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में मैंने क्वेश्चन वन को सॉल्व किया था, इस पार्ट में मैं क्वेश्चन टू और क्वेश्चन थ्री को सॉल्व करूँगा, ठीक है ना। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ हमारी वीडियो शेयर करें, उनको बोलें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने को। चलते हैं इस वीडियो की तरफ। तो यार एम सी एस दो हज़ार दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर मैं सॉल्व कर रहा था। जस्ट अ सेकेंड, हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे। इसका फर्स्ट पार्ट मैंने सॉल्व कर दिया है। फर्स्ट पार्ट की वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अभी हम सेकेंड पार्ट पर फोकस कर रहे हैं। सेकेंड क्वेश्चन है ए पार्ट Grid लेआउट और Grid बैग लेआउट क्या होता है। कंटेनर्स यार इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखना, ठीक है ना। आपके कंटेनर्स आएंगे, उसके हिसाब से हमने ये क्वेश्चन लिखा हुआ है। तो इससे पीछे भी पिछले क्वेश्चन पेपर में भी कंटेनर्स का क्वेश्चन पेपर आया था। इसमें उसने Grid लेआउट और Grid बैग लेआउट को पूछा हुआ है और जावा एप्लेट में उसका यूजेज बताया है। मेनली यार मैंने पहले एक लेआउट के बारे में बता दिया कि लेआउट होता क्या है। देखो यार, जब भी आप GUI programming करोगे, GUI stands for graphical user interface, जब भी आप GUI programming करोगे जिसमें आपको एक पैनल चाहिए, ठीक है ना, जैसे यहाँ पे आपका ईमेल आईडी डाले बंदा, यहाँ पे आपका पासवर्ड डाले, और यहाँ पे आपका सबमिट बटन हो, और यहाँ पे आपका कैंसिल बटन हो, है ना। तो अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो आपको एक कंटेनर की ज़रूरत पड़ेगी। This outer box will be called a container. Container के अंदर चीज़ें कैसे रखी जाएंगी, how would you place them, ये डिसाइड करता है आपका लेआउट layout मैनेजर। सो कई लेआउट मैनेजर्स हैं, कई कंटेनर्स हैं, हर एक कंटेनर के अपने अपने लेआउट स्टाइल्स होते हैं। तो लेआउट होता क्या है? Place and arranging of AWT और स्विंग्स, जो मर्जी हो सकता है, उसको कंटेनर विंडो पे कैसे रखा जाएगा। लेआउट मैनेजर का काम है कि आपके टेक्स्ट बॉक्स, आपके पासवर्ड फील्ड, आपके बटन्स को लेआउट मैनेजर्स पे प्लेस करें, ठीक है ना। लेआउट मैनेजर्स जो होते हैं वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है ना, और आपकी यूजर इंटरफेस के साथ मैपिंग करने में हेल्प करते हैं। लेआउट को सेट कैसे किया जाए, तो इसके लिए आपके पास एक बना बनाया मेथड है, set layout. Set layout method से आप अपने लेआउट को सेट कर सकते हो, ठीक है। तो और कई लेआउट मैनेजर्स हैं हमारे पास, टोटल ये सिक्स टू सेवन लेआउट्स हैं। इस वीडियो में हम Grid और Grid बैग लेआउट है उसको कवर अप करेंगे, ठीक है। तो Grid लेआउट पे आते हैं। ये हमारा Grid लेआउट Grid लेआउट है, ठीक है ना।
Grid लेआउट में क्या होता है, ग्रिड लेआउट यार जैसे आपका टेबल होता है ना, टेबल में रोज एंड कॉलम्स पड़े होते हैं, ठीक है ना, ये उस हिसाब से काम करता होता है, ठीक है ना। आपके टेबल को रोज एंड कॉलम्स में डिवाइड कर देगा, ठीक है। अ, जैसे कि ये देखिए, ये आपका जैसे एक टेबल है, इसके अंदर जैसे आप इसको रोज और कॉलम्स में डिवाइड कर दोगे, है ना, तो इस तरीके से ग्रिड बनाता है। तो ये भी एक सिंपल लेआउट मैनेजर है, इसको ग्रिड कहा गया है, ठीक है ना। ये आपका ग्रिड हो गया, ठीक है ना, रोज एंड कॉलम्स में डिवाइड करता है। इसका प्रोग्राम है मेन यार। तो देखो एपलेट बनाने को बोला था तो ये एपलेट पैकेज को कॉल किया है, बटन्स बनाने के लिए बटन और ग्रिड लेआउट को कॉल किया गया है मैंने। फिर मैंने अपनी एपलेट क्लास को क्रिएट किया है, public class my grid applet, ये एपलेट क्लास को क्रिएट करेगा। एपलेट का इनिट मेथड होता है, ये पहला मेथड होता है जो चलता है जब आप एपलेट को रन करते हो। इसके लिए सेट लेआउट मेथड को कॉल किया और इस ग्रिड लेआउट क्लास के ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज किया। और ग्रिड कितने बाय कितने का हो, जैसे यहाँ पे देखो तो तीन रोज और तीन कॉलम का है, लेकिन मैंने सिंपल रखते हुए टू बाय टू का बनाया है, तो टू रोज एंड टू कॉलम। और ऐड मेथड की मदद से चार button, new button method create किया है, चार बटन बनाए हैं, उन बटन्स के नाम क्या होंगे, वन टू थ्री फोर। और ये यहाँ पे अगर आप अपनी आउटपुट देखो तो ये चार बटन्स बने पड़े हैं, ठीक है ना। तो इस तरफ जो है आपकी आउटपुट है। और एपलेट को रन कैसे किया जाता है, तो मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट पे रखा हुआ है। इस क्लास का नाम था आपका माइग्रेट एपलेट, तो जावा सी माइग्रेट एपलेट डॉट जावा, और रन करने के लिए एपलेट व्यूअर। एपलेट व्यूअर यार अब आउट टू डेट हो गया है, जे डी के वन पॉइंट एट के बाद आपको एपलेट व्यूअर चलाने को नहीं मिलेगा, तो मे बी ये प्रैक्टिकल ना हो, आप रन ना कर पाओ, लेकिन आपका ये कोड ऐसे ही रहेगा, आप कोड लिख के इसको चला सकते हो। अब आगे चलते हैं, ग्रिड लेआउट के बाद आ गया grid bag layout. Almost same है, थोड़ा एडवांस हो जाएगा यार, थोड़ा फ्लेक्सिबल लेआउट दे देगा, ठीक है ना, फ्लेक्सिबल लेआउट दे देगा, ठीक है ना, जिसके अंदर आपको कंपोनेंट्स मैनेज करने में थोड़ी और आसानी हो जाएगी। तो सेम रहा, एपलेट बटन तो सिर रहा, ग्रिड बैग के कंस्ट्रेंट्स और ग्रिड बैग लेआउट को कॉल कर लिया है, सेम एपलेट है, एपलेट बनाया है, सेम इनिट मेथड है, सेट लेआउट से न्यू ग्रिड लेआउट को बनाया है, ग्रिड बैग लेआउट को, ठीक है ना। और इसके कंस्ट्रेंट सेट करने के लिए मैंने क्या किया है, एक ग्रिड बैग कंस्ट्रेंट नाम का क्लास है जिसका ऑब्जेक्ट बनाया है मैंने। तो जैसे ग्रिड होता है ना, जैसे अब, अब आपका ये है, ठीक है ना, तो ये आपकी एक्स एक्सिस होती है ना, और ये आपकी वाई एक्सिस होती है। तो ये हो जाएगा एक्स जीरो वाई जीरो, ये हो जाएगा X one X zero Y one, ये हो जाएगा एक्स जीरो वाई टू, ये हो जाएगा X one Y zero one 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 two. तो आपको इस तरीके से ग्रिड की पोजीशन बतानी होती है। तो इस जीबीसी मेथड का GBC dot grid X zero और ग्रिड एक्स वाई, मतलब मैंने पहले बॉक्स को डिनोट किया है, इसको फिल किया जीबीसी डॉट फिल, इसको फिल करो कैसे, पूरे कंस्ट्रेंट को फिल करो और उसके अंदर ये बटन डाल दो। इस ग्रिड बैग कंटेनर में इस बटन को उसने प्लेस कर दिया। And similarly one zero one zero मतलब फर्स्ट रो ग्रिड एक्स जीरो वन है और ये है, तो ये वाली पोजीशन वन जीरो, ठीक है ना, एक्स वन ये होनी चाहिए वन जीरो, एक्स एक्सिस जीरो और वाई एक्सिस जीरो, फिर X axis one, X axis one, हाँ ये दो बटन्स मैंने बनाए हैं और इन बटन्स को यहाँ पे प्लेस कर दिया गया है। तो ये आपका Grid बैग लेआउट का क्वेश्चन था विद प्रोग्राम। प्रोग्राम थोड़ा मुश्किल होगा, आप प्रोग्राम अवॉइड कर सकते हो, थ्योरी पढ़ लेना, ठीक है। हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन था उसने स्ट्रिंग क्लास और स्ट्रिंग बफर क्लास का डिफरेंस पूछा है विद एग्जाम्पल। यार सीधी बात है, स्ट्रिंग क्लास जो है वो इम्यूटेबल स्ट्रिंग बनाती है। इम्यूटेबल का मतलब कि जो चेंज ना हो जाए, और स्ट्रिंग बफर चेंज कर सकता है। तो देखते हैं जरा इसको, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, तो स्ट्रिंग क्लास क्या है, वही मैंने यहाँ पे लिखा है शॉर्ट में कि यार इनबिल्ट क्लास है, ये भी स्ट्रिंग को डबल कोट्स में रखना होता है और ये इम्यूटेबल होता है। स्ट्रिंग बफर पीयर क्लास है उसी की। स्ट्रिंग जो है आपकी फिक्स लेंथ का स्ट्रिंग बनाते हैं और जो चेंज नहीं हो सकते, जबकि स्ट्रिंग बफर बढ़ा सकते हो, ग्रोएबल, और चेंज करने वाले करेक्टर्स को बनाते हैं। स्ट्रिंग और स्ट्रिंग बफर का डिफरेंस आप यहाँ से उठा सकते हो। स्ट्रिंग होता है आपका इम्यूटेबल, चेंज ना हो सके, स्ट्रिंग बफर होता है म्यूटेबल। स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल में डाटा स्टोर करता है, स्ट्रिंग बफर हीप में डाटा स्टोर करता है। ये अगर थ्रेडेड एनवायरनमेंट यूज कर रहे हो तो आपका स्ट्रिंग सूटेबल नहीं है, उसके लिए आपको स्ट्रिंग बफर को यूज करना पड़ेगा। इसकी स्पीड थोड़ी स्लो है, ये स्ट्रिंग से थोड़े फास्ट चलते हैं। तो ये आपका डिफरेंस निकल गया। विद एग्जाम्पल बोला था उसने, तो ये छोटे छोटे एग्जाम्पल बोल दी। देखो मैंने क्या बताया, मैंने कहा एक बार स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट बन गया, इसकी वैल्यू आप चेंज नहीं कर सकते। कोई भी ऑपरेशन डाल के आप चेंज करोगे वो एक्चुअली नया ऑब्जेक्ट बनाएगा। तो string S T R equal to hello लिखा था, तो मान लो आपका ये एस टी आर का बॉक्स बना है जिसके अंदर ये हेलो लिखा हुआ है। जब आपने ये कहा S T R equal to S T R plus world, तो उसने क्या किया, हेलो इसको डिलीट कर दिया, पुराने स्ट्रिंग को हेलो प्लस वर्ड दोनों को ऐड किया और स्ट्रिंग में नया बना दिया, मतलब नया स्ट्रिंग बनाया उसने हेलो वर्ड को। पुराने को एडिट नहीं करेगा, नई मेमोरी में नया ब्लॉक अलॉट कर देगा स्ट्रिंग को। लेकिन स्ट्रिंग बफर ऐसा नहीं करता। स्ट्रिंग बफर में अपेंड फंक्शन है जिसकी मदद से आप अपेंड कर सकते हो। वो क्या करेगा, जैसे हेलो बना पड़ा था ऑलरेडी आपका, तो वो क्या करेगा, इसको अपेंड कर देगा, इस बॉक्स को बढ़ा देगा और इसके अंदर वर्ड को स्टोर कर देगा, ठीक है ना। तो ये स्ट्रिंग स्ट्रिंग बफर का विद एग्जाम्पल मैंने आपको डिफरेंस समझाया हुआ है, ठीक है ना। I hope आप लोगों को समझ लग गया। आगे चलते हैं। अगला है सेकंड का सी पार्ट, एपलेट क्या है और ऑल फेसेस। यार ये ऊपर आया है question, just a second, Java applet का था यहाँ पे, ये एफ क्वेश्चन जावा एपलेट और नीचे एपलेट, ये सेम ही है, कुछ डिफरेंस नहीं है भाई, ठीक है ना। तो वो सेम ही क्वेश्चन है, लेकिन इसमें उसने फेसेस पूछ लिए हैं और उसमें आपने आपको आपको डिफरेंस पूछा है। तो अब फेसेस पे चलते हैं, ठीक है। तो एपलेट का डेफिनेशन ये पुराना ही है यार, मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है ना, आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। एपलेट वेब बेस्ड एप्लीकेशंस बनाने के लिए यूज होते हैं। आपकी एच टी एम एल कोड में आप जावा एम्बेड कर सकते हो यूजिंग एपलेट।
जब भी एपलेट चलता है तो एपलेट का लाइफ साइकिल होता है, एक सीक्वेंस होता है। जैसे थ्रेड का होता है वैसे ही एपलेट का होता है। इसके भी कई स्टेजेस होते हैं। जनरली चार कैटेगरीज में बांटे जाते हैं, लेकिन एक अंदर एक्स्ट्रा पेंट स्टेज भी होता है। बॉर्न, रनिंग, आइडल, डेड, ये आपका डायग्राम है जो आप डायग्राम बना सकते हो। इनिट मेथड जब कॉल कर लोगे तो आप बॉर्न स्टेट में आ जाओगे, वहां से स्टार्ट मेथड कर कॉल कर लोगे तो रनिंग में आ जाओगे। रनिंग में आउटपुट को डिस्प्ले करवाने के लिए आपको पेंट मेथड कॉल करना पड़ता है। रुके हुए चलते हुए एपलेट को रोकना है तो आप स्टॉप मेथड से उसको आइडल स्टेट में लेके आ सकते हो। रुके हुए को वापस चलाना है स्टार्ट मेथड से कर सकते हो, और हमेशा के लिए जब उसको बंद करना है तो डिस्ट्रॉय मेथड की मदद से आप डेड स्टेट में मूव कर सकते हो। तो ये आपका लाइफ साइकिल ऑफ एपलेट या एपलेट के फेजेस के रिलेटेड है, ये डायग्राम बना सकते हो। अब एक एक का एक्सप्लेनेशन। इनिट स्टेट में क्या होता है भाई, जब तो एपलेट चलाता है तो सबसे पहले इनिट स्टेट ही चलता है, ठीक है ना। ये सिर्फ एक बार चलेगा, बार बार नहीं चलेगा ये। इसमें आप क्या कर सकते हो, परम टैग की वैल्यू को रीड करना, फॉन्ट सेट करना, background foreground audio video set करने के लिए आप इसको यूज कर सकते हो। ये उसका एग्जाम्पल है। Public void init, set background और सेट फोरग्राउंड से मैंने बैकग्राउंड कलर और फोरग्राउंड कलर को सेट किया है। आगे चलते हैं, रनिंग स्टेट और डिस्प्ले स्टेट। दूसरा स्टेज रनिंग स्टेट होता है, ठीक है ना। जब आप स्टार्ट मेथड को कॉल करोगे तो इस मेथड में चले जाओगे। स्टार्ट मेथड कुछ ऐसा होता है। इसके बाद एक डिस्प्ले स्टेज होती है। आपने एपलेट में कुछ भी ड्रॉ करना है तो उसके लिए आपको पेंट मेथड चाहिए। पेंट मेथड में मैंने ये ड्रॉ स्ट्रिंग मेथड कॉल किया हुआ है, तो ये पेंट मेथड है। जब आपका रनिंग स्टेट चल पड़ेगा तो ये डिस्प्ले स्टेट है। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको पढ़ सकते हो। आगे आइडल स्टेट, आइडल स्टेट मतलब स्टिल है, कुछ नहीं कर रहा, ये आइडल स्टेट है, मिनिमाइज स्टेट कहते हैं इसको, ठीक है ना। यहाँ पे एपलेट कोई मेमोरी को यूज नहीं करता। स्टॉप मेथड कॉल करोगे तो आप इसमें चले जाओगे, वापस एक्टिवेट भी हो सकता है स्टार्ट मेथड की मदद से। फिर एक आता है डेड स्टेट। डेड स्टेट होता है जब आप डिस्ट्रॉय मेथड को कॉल कर दोगे तो ये डेड स्टेट है। इसको आप ऐसे समझ लो यार, अगर मैं एपलेट की बात करूं तो जैसे कि ये है आपका, इस वक्त ये एपलेट चल रहा है, ये स्टार्ट स्टेट में है। जब मैंने इसको मिनिमाइज कर दिया तो ये आइडल स्टेट में चला गया, आइडल मतलब वेटिंग स्टेट में। जब मैंने खोल दिया ये दोबारा स्टार्ट स्टेट की मेथड से रनिंग स्टेट पे आ गया, और जब मैं इसको क्रॉस कर दूंगा तो ये डिस्ट्रॉय डेड स्टेट में आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन था जो एपलेट का था, सेकंड का सी पार्ट, एपलेट और एपलेट का लाइफ साइकिल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से है, ठीक है ना। आगे बात करते हैं गेट एंड पोस्ट मेथड की। यार गेट एंड पोस्ट मेथड की उसने सूटेबल कोड पूछा है, कोड चलाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है ना। फिर भी मैंने इस कोड का आउटपुट आपको दूंगा, लेकिन आपको याद नहीं होगा, आई एम श्योर, फिर भी आप थियोरेटिकली इसको पढ़ के चले जाना, ठीक है ना। तो होता क्या है, सर्वलेट प्रोग्रामिंग, servlets हैं, उसके अंदर गेट एंड पोस्ट मेथड्स को यूज किया जाता है। एपलेट, एपलेट से जे एपलेट्स, जे एपलेट से servlets. आजकल servlets चलते हैं, जेएसपी प्रोग्रामिंग और servlets चलते हैं। तो सर्वलेट में हमारे पास एक गेट मेथड और एक पोस्ट मेथड है। गेट मेथड क्या कहता है, गेट मेथड कहता है अगर आपने डाटा रिक्वेस्ट करना है सर्वर से, ये क्लाइंट है, ये सर्वर है, क्लाइंट यहाँ से डाटा कुछ गेट करना चाहता है तो गेट मेथड को कॉल करेगा। जो भी डेटा आपका डालेगा वो यूआरएल में डाल दिया जाता है। यूआरएल होता है जो आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जो आपकी वेबसाइट का पूरा नाम होता है उसको यूआरएल बोलते हैं, उसके साथ अटैच होकर आ जाएगा, ठीक है ना। Get request are typically used for fetching data and should not have any side effects on the server. वही डाटा फेच करने के काम आता है। इसके लिए आप do get method को कॉल करते हो और इसके चलाने के लिए आपको H T T P servlet class का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। पोस्ट मेथड जब सेंड करना है डेटा, क्लाइंट ने जब सर्वर को डेटा सेंड करना है तो पोस्ट मेथड यूज होगा। सेम वैसी पोस्ट मेथड है, पोस्ट मेथड से आप डेटा अपडेट करने को या मॉडिफाई करने को यूज करते हो, इसके लिए आप do post method को कॉल करते हो। तो this is a theoretical part, get है क्या और पोस्ट है क्या, मैंने वो एक्सप्लेन किया है। अब प्रोग्राम पे आते हैं। देखो यार प्रोग्राम थोड़ा टफ है, आपको फिर भी समझा देता हूँ। पहली चीज सर्वलेट पैकेज को इंपोर्ट कर लो, तो import java x dot servlet dot star. इसमें एक्सेप्शन हैंडलिंग का पार्ट यूज होगा तो आप आईओ एक्सेप्शन क्लास को भी कॉल कर लो। फिर आप अपनी क्लास बनाओ माई सर्वलेट नाम की, पब्लिक क्लास माई सर्वलेट, यहाँ से शुरू यहाँ पे खत्म। ए एक क्लास जो क्या करेगी, inbuilt H T T P servlet class को इनहेरिट करेगी एक्सटेंड्स की मदद से। अब ये दो मेथड बनाएगी, protected void do get, protected void do post. ये ओवररिडन मेथड्स है तो आपको दोबारा बनाना पड़ेंगे। ये दोनों मेथड्स दो पैरामीटर लेंगे, एक सर्वलेट रिक्वेस्ट क्लास का और एक सर्वलेट रिस्पॉन्स क्लास का, सेम, ठीक है। HTTP servlet request, HTTP servlet response are the inbuilt classes placed in the servlet package. जब भी ये do get और do post method आप कोड करते हो तो ये ना एक्सेप्शन रेज कर सकते हैं, तो उसको हैंडल करने के लिए throws servlet exception and IO exception, दो तरीके के एक्सेप्शन रेज कर सकते हैं, उसको आपने थ्रोज में डिफाइन कर दिया है, सेम यहाँ पे सेम यहाँ पे। फिर इसके अंदर करली ब्रेसेस के अंदर इसका कोड और ये इसका कोड। स्ट्रिंग नेम आपने रिक्वेस्ट करनी है, request dot get parameter, request ये ऑब्जेक्ट है, रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर से नेम मेथड को रिसीव करोगे। फिर कंटेंट टाइप जो आउटपुट आएगी वो एच टी एम एल फॉर्म में आएगी और आप response dot get writer dot print L N से इसको प्रिंट करवा रहे हो। वैसे ही अगर आपने वैल्यू सेट करनी है तो string user name and string password उसकी रिक्वेस्ट की है वैल्यूज, रिस्पॉन्स टाइप सेट किया है और प्रिंट एल एन से उन वैल्यूज को डिस्प्ले करवा दिया है। तो this is the code of do get and do post methods of servlet class. Get and post method कहलाते हैं ये, कोडिंग में इसको ऐसे यूज किया जा सकता है, ठीक है ना। तो कोशिश करो मेमोराइज करने की, ठीक है। बाकी अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। इसी के साथ हमारा सेकंड का डी पार्ट खत्म हो गया है। हम अब थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन में मोस्टली प्रोग्राम्स ही हैं। तो सबसे पहले उसने प्रोग्राम दिया है कि भाई एक फाइल क्रिएट कर दे ignou dot T X T नाम की, उस फाइल के अंदर ये इग्नू मैसेज प्रिंट कर दे, बस प्रोग्राम लिखना है और कुछ नहीं लिखना है। तो देयर you go.
प्रोग्राम कैसे लिखा है, अगर फाइल हैंडलिंग कर रहे हो तो और फाइल में डाटा आप राइट कर रहे हो, आप क्या चाहते हो कि एक फाइल बने जिसके अंदर आपका डेटा स्टोर हो जाए, तो उसके लिए आपने फाइल राइटर क्लास को कॉल किया है। ये import java dot I O dot file writer, और ये भी एक्सेप्शन रेज कर सकता है तो आईओ एक्सेप्शन को भी कॉल किया है। क्रिएट फाइल नाम की क्लास बनाई, उसके अंदर मेन फंक्शन बनाया, I will not explain this, आपको ऑलरेडी पता है। फिर फाइल का नाम क्या रखना है, तो ignou dot T X T, मैंने स्ट्रिंग फाइल नेम वेरिएबल ले लिया। जो मैसेज डालना था उसको कंटेंट वेरिएबल में रख दिया, स्ट्रिंग कंटेंट। जब आप फाइल ओपन करोगे फाइल राइटर क्लास के थ्रू तो ये भी एक्सेप्शन रेज कर सकती है, इसलिए इसको ट्राई कैच के अंदर रखा गया है। अगर कोई भी एक्सेप्शन आती है तो थ्रो कीवर्ड से आप कैच में मूव करोगे, ये आईओ एक्सेप्शन है, यहाँ पे आप एरर मैसेज डिस्प्ले करवाओगे। अब ट्राई ब्लॉक के अंदर क्या करोगे, ये फाइल राइटर क्लास का आप ऑब्जेक्ट बना रहे हो, फाइल राइटर ये ऑब्जेक्ट नेम है, equal to new file writer, file का नाम यानी कि ignou dot T X T। फिर इस फाइल में कंटेंट राइट करना है तो इसी ऑब्जेक्ट का dot write method, file writer dot write content method बता दो, वो कंटेंट राइट कर देगा। जब आपका फाइल में कंटेंट राइट हो गया, आप अपनी फाइल को क्लोज कर सकते हो। क्लोज करने के बाद यूजर को एक मैसेज दिया है कि फाइल बन गई है, डाटा सेव हो चुका है। ये मैंने नीचे आपको करके दिखाया कि इसको कंपाइल ऐसे करोगे, रन ऐसे करोगे और लास्ट में ये मैसेज आ जाएगा। और इसकी फाइल कहाँ बनी है ये देखने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ पे ये क्वेश्चन सेव हुआ है, जस्ट अ सेकेंड, कहाँ पे क्वेश्चन सेव हुआ है मुझे देखना पड़ेगा। ये हुआ है javaprogramming Java notes, javaprogramming Java notes, and यहाँ पे ये क्रिएट फाइल फाइल है मैंने अभी बनाई है, तो इसमें IGNOU T X T नाम की फाइल बननी चाहिए। ये रही IGNOU T X T file, अगर आप इसको ओपन करोगे तो ये देखो हेलो इग्नू लिखा हुआ है। तो this is what was expected in the code कि एक टेक्स्ट फाइल बने जिसके अंदर आपकी फाइल सेव हो जाए। अगर इस प्रोग्राम को आप कंपाइल एंड रन करोगे तो आपका ये डिजायर्ड रिजल्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं आगे। ओके, थर्ड का बी क्वेश्चन है। अब कहता है कि प्रिंट राइटर क्लास यूज करके दिखाओ और प्रिंट राइटर क्लास की मदद से मुझे मैसेज प्रिंट करो और उस कोड को एक्सप्लेन करो यूजिंग कमेंट्स। तो ये भी एक प्रोग्राम था, थर्ड के बी पे आते हैं। ये थर्ड का ए पार्ट था, ये भी प्रोग्राम था, ये थर्ड का बी पार्ट है, ये भी प्रोग्राम है। Print writer class IO package के अंदर पड़ी है तो उसको सबसे पहले इंपोर्ट किया गया। अपनी क्लास बनाई, क्लास का नाम जो मर्जी रख लो, अपना मेन मेथड बनाया, ठीक है। मेन मेथड बनाने के बाद इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, print writer, print writer, new print writer. जैसे आप मैसेज प्रिंट करने के लिए system dot out dot print L N use करते हो, उसी सिस्टम डॉट आउट को एज ए पैरामीटर इसमें पास कर देना है। ऐसे ही आप स्कैनर क्लास को भी यूज करते हो, scanner scan equal to new scanner system dot in, लेकिन प्रिंट है तो सिस्टम डॉट आउट। अब जो प्रिंट एल एन है इस ऑब्जेक्ट के थ्रू चल पड़ेगा। Print writer dot print L N, this is the message you print. Print writer के अंदर जो भी डेटा पड़ा है उसको फ्लश किया और इस फाइल को क्लोज कर दिया। जब आपने इस प्रोग्राम को रन किया, कंपाइल एंड रन किया, ये आपकी आउटपुट आ जाएगी। तो this was the code.
ठीक है ना। I hope आप लोगों को ये समझ लग जाएगा। चलते हैं हम आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। लास्ट पार्ट, एक्सेप्शंस क्या होती हैं, कॉज क्या है, प्रोग्राम लिख के दो, तो ये, ये भी बहुत बार आएगा, तो इसको भी देख लेते हैं भाई। एक्सेप्शन होता क्या है? जनरली जब आप प्रोग्राम लिखते हो तो कंपाइल करते हो, तो कंपाइल करते हुए कई बार एरर आ जाती है, वो वाली एरर कहलाती है कंपाइल टाइम एरर। लेकिन कई बार क्या होता है कि आपका प्रोग्राम कंपाइल हो गया तो कोई एरर नहीं आई है और उसने आपकी डॉट क्लास फाइल बना दी है, और फिर आपने जब उसको रन करते हो तो आपको या तो आउटपुट गलत दे रहा है या दे ही नहीं रहा। ठीक है, आउटपुट आपको या दे रहा है या दे ही नहीं रहा। प्रोग्राम को रन करते हुए जो एरर आता है उसको रन टाइम एरर कहते हैं। ठीक है ना, ये एरर कंपाइलर नहीं पकड़ेगा, ये एरर का कारण गलत लॉजिक लगा दिया है, प्रोग्राम गलत लगा दिया है, इसी रन टाइम एरर को एक्सेप्शंस कहते हैं। कुछ common exceptions, division by zero, पाँच डिवाइड बाय जीरो इन्फिनिटी होता है, बेसिकली ये एक्सेप्शन कहलाती है। ठीक है, array index out of bound, array बनाया है तुमने इंट ए फाइव, मतलब जीरो से फोर का, लेकिन आप कॉल कर रहे हो ए सेवन, तो ये array index out of bound हो जाएगा। इंडेक्स पाँच चार तक का था, तुम सेवन नंबर कैसे कॉल कर सकते हो। एरे स्टोर एक्सेप्शन, ये इंटीजर एरे था, इसके ए जीरो में आप क्या कर रहे हो, ए जीरो में एक करेक्टर या स्ट्रिंग डालने की कोशिश कर रहे हो, तो array store exception. File open करने की कोशिश करी, पीछे फाइल बनी ही नहीं हुई, तो फाइल नॉट फाउंड एक्सेप्शन। ठीक है ना। तो जब भी आपकी एक्सेप्शन आती है, होता क्या है, आपका जो इंटरप्रेटर है, इंटरप्रेटर उस एक्सेप्शन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता है और उस एक्सेप्शन ऑब्जेक्ट को थ्रो कर देता है। अगर तुमने ट्राई कैच ब्लॉक नहीं लगाया है तो ये एक्सेप्शन हैंडल नहीं होगी, ये सीधा आपकी आउटपुट स्क्रीन पे लेके जाएगी और आपके रिमेनिंग प्रोग्राम को चलाना बंद कर देगी। अगर आप चाहते हो कि ठीक है एक्सेप्शन है फिर भी आपका प्रोग्राम कंटिन्यू करे, चलता रहे, तो उसके लिए आपको एक्सेप्शन हैंडलिंग करनी पड़ेगी। जब आप जावा में एक्सेप्शन हैंडलिंग यूज करते हो तो ये पांच कीवर्ड्स को यूटिलाइज किया जाता होता है। पांच कीवर्ड क्या होते हैं ये पहले भी हम बता चुके हैं, मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा। फिर उसने पूछा था कॉज ऑफ एक्सेप्शन है क्या, तो मैंने सिर्फ पॉइंट्स बना दिए हैं। प्रोग्रामिंग एरर हो गया, प्रोग्रामिंग एरर वही डिवीजन बाय जीरो हो गया जी, array index out of bound हो गया, वो आप इसमें एक्सप्लेन कर देना। एक्सटर्नल फैक्टर्स, एक्सटर्नल फैक्टर्स क्या हुए, इंटरनेट से आपने कुछ डाउनलोड कर रहे थे, इंटरनेट चलना बंद हो गया, डेटाबेस से कुछ कनेक्ट कर रहे थे, डेटाबेस बंद हो गया। इनसफिशिएंट रिसोर्सेज, आपके प्रोग्राम ने इतनी ज़्यादा मेमोरी ले ली, उतनी मेमोरी पड़ी नहीं हुई, तो इनसफिशिएंट रिसोर्सेज। इनवैलिड इनपुट, वही चीज़ डिवीजन बाय जीरो, तो ये आप एक्सप्लेन कर सकते हो, नहीं तो पॉइंट्स भी लिख दोगे तो मोर देन इनफ है। फिर उसने प्रोग्राम पूछा था, तो मैंने देखो कॉम्प्लिकेट नहीं किया है, नहीं तो इससे पहले आपने अभी जो प्रोग्राम किया था इग्नू टी एक्स टी वाला, टी एक्स टी वाला, या आपने प्रोग्राम किया था सर्वलेट वाला, आप वो भी एग्जाम्पल में लिख सकते थे। अगर आपने एक कोड याद किया हो उसमें ट्राई कैच लगाया तो उसी को लिख दो, लेकिन मैंने यहाँ पे एक नया कोड बना दिया है डिवीजन बाय जीरो का, जो आसान है।
उसने प्रोग्राम को एक्सप्लेन करने को बोला था, तो वही चीज़ है भाई, ए बी सी तीन वेरिएबल लिए, ए बी और सी तीनों वेरिएबल को इनिशियलाइज कर दिया है, तो ए टेन है, बी जीरो है और सी जीरो है। C equal to A divide by B ये हो नहीं सकता क्योंकि टेन डिवाइड बाय जीरो करोगे तो ये एक्सेप्शन रेज करेगा, क्योंकि एक्सेप्शन रेज करेगा तो यहाँ से कोड आपका कैच ब्लॉक में मूव कर जाएगा और ये लाइन आपकी प्रिंट नहीं होगी। कैच ब्लॉक में मैंने क्या किया है, इस ट्राई को कैच करने के लिए ये एक्सेप्शन क्लास का ऑब्जेक्ट है जो इसको कैच करता है। मैसेज दिया कि भाई आप डिवाइड बाय जीरो नहीं कर सकते। इसके बाद की जैसे ये लाइन है वैल्यू इक्वल टू सी, यहाँ पे ये लाइन चल जाएगी आपकी, लेकिन ये लाइन नहीं चलेगी। इसी को मैंने कमेंट्स में एक्सप्लेन किया है, ठीक है ना, आप पढ़ लेना और ये आपके प्रोग्राम की आउटपुट आएगी, ठीक है ना। इसी के साथ question 2 एंड क्वेश्चन 3 खत्म होते हैं। अगली वीडियो में मैं क्वेश्चन 4 और क्वेश्चन 5 के सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूंगा। आज की वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो समझ लग गई होगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। See you in the next video. Cheers.